अब फ्लोरिडा के किया चीज़े उगती हैं गाओं में और गाओं वगरा कभी हमें गाओं में दिखती नहीं है तो अभी मैं ही आया हूँ और लेंडो से एक घंटे की ड्राइव करके आया हूँ और यह देखे मेरे लेफ्ट साइड में आपको सब गाओं दिखेंगी यहाँ तो आज मैं सोचा कि चलो आप लोग को दिखाता हूँ असली गाओं जहां पर आपको गाओं भी दिखेंगी और क्या चीज़े उगती हैं वो सब भी दिखेंगी तो यह आप देखिए इस एरिया के अंदर आपको हजारों लाकों की तदात में आपको गाओं दिख है मतलब कोई लाल है कोई ब्राउन है सफेद जो इंडिया के अंदर तो जातर सफेद गाएं देखने को मिलती है याँ पे आपको अलग-खलर's की गाएं देखने को मिलेंगी जैसे हमारे इंडिया के गाओं के अंदर जोड होते हैं इन्होंने भी यहाँ पे उसी तरीके का गाएं के लिए देखो जोड बनाए हुआ है और ये गाएं को कभी यहां से भार नहीं निकालते हैं गाएं हमेशा इसी एरिये के अंदर ही रहती है एरिया इतना बड़ा है देख रहो पुरा ऐसे लग रहा है थोड़ा चोटा सा हिल टाइप में पहार टाइप में चोटा सा तो काफी इंट्रस्टिंग है ये और ये गाएं बाहर ना आपाई इसलिए इन्होंने यहां पे जालियां लगाई है देखो एक लकड़ी का ऐसे पॉल गाड़ के और ये वाली तार लगाई है ये तार देखो कितनी दूर तक जा रही है पूरा हैं तक कई माईलों में है य जहां पे सब गाएं हैं अभी आपको ड्राइव करके दिखाऊंगा दोनों तरफ गाएं ही गाएं आप लोगों को दिखेगी और कुछ दिखेगा नहीं आपे और पासी में इस जगह पे एक जगह पे जहां पे लोग खेती करते हैं अभी आप लोग को वहां लेके चलता यह देख लो अभी मैं ड्राइव करता रहूँगा आपको काव भी काव दिखती रहेंगी अभी फिलाल मैं आपको लेके चल रहा हूँ जहां पर एक खेती करते हैं और किस चीज की खेती होती है फ्लोरिडा में जादा तो यह आप देख रहे हैं यह जो खेती हो रही है यह हो रही है और इंजिस की जो संत्रे होते हैं संत्रे मुसम्मी उसकी यह जो मुसम्मी की हो रही है यह देखिए आपके सामने सब मुसम्मी लगी वी है और यहां पर संत्रे मुसमी हर्ची जुगाई जाती है तो यह देखे कितने बड़े बड़े खेत हैं यह इसके अंदर पता नहीं कितने मतलब लाकों पेड लगाए हुए है यहां पर अमेरिका में किया है कि जमीन बहुत सस्ती है अगर आप जमीन लेते हैं तो और खास तोर पे गाउं की तरफ में जाके जमीन लेंगे तो बहुत सस्ती होगी और यह यहां के जो फार्मर्स होते हैं जो बड़े फार्मर्स होते हैं उनके पास इतनी जमीन होती है जितनी मतलब एक हमारी वहाँ पे छोटी-छोटी कोई सिटी होती है से जादा तो यह farmer जमीन ले रहे हैं यहां के farmer काफी अमीर है देखो पानी के लिए भी नोने यहाँ पे पाइप बिचाएवे हैं मतलब कितना बड़ा खेत है यह पूरे खेत में कभी पानी देने के लिए नहीं आते हैं ऐसे पाइप बिचाएवे हैं पाइप के तुरू ही पानी इदर सप्लाई हो रहा है इन पेड़ों को जो पानी मिल रहा है यह देखे मैं आपको दूसरी जगह पे भी दिखाता हूँ वहाँ पाइप बिचाएवा है इसमें भी पूरी लाइन में कितना लंबा है पाइप बिचाएवा है क्योंकि फार्मर बहुत अमीर होते हैं कोई वह आके यहां पे जैसे इंडिया के अंदर स्पेशल जाके बिचारे पानी दे रहे होते हैं चोटे चोटे फार्मर तो यहां पे कई फार्मर के पास तो प्लेन भी है अपने प्लेन से वह देखते हैं चीजे मैंने देखा है यह तो चलिए अभी अम लोग सीधा निकलते हैं यहां से खेतों से इनके घरों की तरब और मैं आप लोगों को घर दिखाता हूं मैं और एक दो वीडियो बना चुका हूं गाओं की आप लोगों को काफी पसंद आई ती तो आप लोगों ने उस पे काफी कमेंट किये वे थे के यह दिखाओ कि गाएं होती है नि होती तो आज आप लोगों ने देख लिया है कितनी सारी गाएं हैं और खेती भी आप लोगों को दिखा रहा हूं हर वीडियो में ऐसे कोशिश करूंगा कि अलग-अलग टाइप की कुछ चीज़ आपको दिखा सकूं तो आज मैंने दिख हैं मर गाओं में एक चीज़ है हर्याली बहुत है यह देखो कैसे अच्छे डिफरंट डिफरंट घर है पुराने यह इनके यहां पे चर्च है यह देखिए अगर यह आप वहां पे जाएंगे चर्च देखने के लिए विक सीटी के अंदर तो आपको बहुत लगजरी मिले इनके गाओं में बिल्कुल नॉर्मल टाइप के चर्च बनाई हुई है और हर्याली देखो यार हर्याली कितनी कीवी है इन बंदोंने और घर भी काफी अलग अलग इन टाइप के बनाए है यह गाओं में और जमीन देखो आप इनके पास कितनी जमीन है और यह वाला घर त किसे दाइं बाइं कितने चल्ट वाल लगाएं तो दिल कूश हो जाता है मिरा जब भी मैं गाउं की तरफ तरफ दिल कूश हो जाता हूं और कि गाउंग माले के पास टरटया और ऑ़ neither अच्छा इसने घर बनाये हुआ है तो काफी आप लोगों को मैं बता रहू हूं गाउं- बहुत अमीर भी होते हैं, यह जो गाउं वाले होते हैं, यह जो गाउं वाले होते हैं, इनका जो स्टेंडर है, इनका स्टेंडर काफी हाई होता है, जैसे सिटी वालों का होता है, वैसे ही होता है, तो आपको यहां पे वो सब चीजे मिल जाती है, फैसलिटी जो के आपको श तो इनको 20-25 मिन ड्राइउ करके जाना पड़ता है और कुछ गाउं तो ऐसे हैं जो काफी बड़े गाउं हैं उन गाउं में तो उन्होंने वोलमार्ट तक खोला हुआ है कमाल है मतलब आजकल हमारे इंडिया के गाउं भी पीछे नहीं रह गए हैं ओ इन्डिया के गाउं में भी घयाता कुछ दिन पहले मजब 2-3 मेने पहले मैं इंडिया जो बाहाँ था तो मैंने गाउं की वीडियो भी बनाही ह で तो यहां पर यहां पर इस वर्लएष ऑब यहां पर 12 में तैसी ग्रीन रहता है क्योंकि यहां पे स्नोफोल नहीं होती है जादा ठंड नहीं होती है फ्लोरिडा के अंदर तो फ्लोरिडा बहुत अच्छा स्टेट है रहने के लिए जिन लोगों को अगर ठंड जादा पसंद नहीं है तो वो लोग सब यहां पर आ जाते हैं दूर दूर से रहने के लिए तो मैं कभी आप लोग को फ्लोरिडा की और भी वीडियो बना के दिखाऊंगा आप कमेंट करके बताओ आप फ्लोरिडा में और किस टाइप की चीजे देखना चाहते हो मुझे पता है काफी लोगों ने बोला है मयामी की वीडियो बनाओ अभी मैं आप लोगों को बताया है कुछी दिन में कोई आने वाला है स्पेशल बंदा तो उसको मैं मयामी लेके जाने वाला हूँ और मयामी की आप लोगों को वीडियो आएंगी और आप में को बताईए कि आपको फ्लोरिडा में किस टाइप की चीजे देखनी है